Okay, let's start our lecture. कल हमने जितना भी डिस्कशन किया उसके अंदर हमने ये समझा कि जब भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तब करंट इंड्यूस होगा। उसके लिए हमने एक्सप्लेनेशन ऐसा कुछ दिया था कि भाई नेचर, नेचर क्या चाहती है तो जो जिस स्टेट में वहाँ ही रहने की कोशिश करेगी। अगर इस कॉइल के साथ फ्लक्स ज़ीरो है तो वो कॉइल क्या ट्राई करेगी, ज़ीरो ही रहे। इसे जैसे ही सामने से मैग्नेटिक फील्ड आएगी यहाँ फ्लक्स बनाने की कोशिश करेगी तो ये कॉइल इंड्यूस करेगा मैग्नेटिक फील्ड और इंड्यूस करने के लिए इलेक्ट्रॉन को दौड़ाएगा, जिससे हम लेंज लॉ समझे थे, how to find direction of induce current. तो हमने ये सारी बातें समझ ली कि यहाँ से बी आएगा तो ये यहाँ से बी बनाएगा, उसके लिए इलेक्ट्रॉन दौड़ाएगा, जिससे हमें सारी बातें समझ में आ गई। लेकिन क्वेश्चन ये है कि इलेक्ट्रॉन दौड़ा, इलेक्ट्रॉन कभी अपने आप दौड़ता? इलेक्ट्रॉन को दौड़ाने के लिए क्या चाहिए? फोर्स चाहिए, या तो बैटरी जोड़ के क्यू ई जितना फोर्स दो, है ना, तो दौड़ेगा। अगर बैटरी तो यहाँ है नहीं, क्योंकि हमने बात की थी कि यहाँ कंडक्शन करंट नहीं है, कौन सा करंट है, इंड्यूस। तो ये इलेक्ट्रॉन को दौड़ा कौन रहा है, फोर्स कौन लगा रहा है, है ना। Which force is responsible for moving this electron in a coil. तो हम एक चीज़ समझे थे, अ, प्रीवियस चैप्टर में कि अगर मान लो ये मैग्नेटिक फील्ड बी है, याद है, उसके अंदर कोई चार्ज क्यू एंटर करता है भाई, है ना, इसके अंदर कोई चार्ज क्यू अगर वी वेलोसिटी से एंटर करेगा तो क्या करेगा भाई, गोल घूमने लगेगा। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर फोर्स लगेगा। अगर चार्ज क्यू है, वेलोसिटी v है और मैग्नेटिक फील्ड बी है तो उसके ऊपर फोर्स लगेगा, कौन सा लगेगा, Q into V cross B, where V is what, velocity of charge with respect to magnetic field. Magnetic field के रिस्पेक्ट में ये जो, अ, वेलोसिटी है वो है ये। तो अब हमारे ओके ये वाला केस हमें पता है कि जब भी चार्ज मैग्नेटिक फील्ड के अंदर वी वेलोसिटी से एंटर करेगा तो फोर्स लगेगा। अगर चार्ज का वेलोसिटी नहीं है, मैग्नेटिक फील्ड के रिस्पेक्ट में वेलोसिटी ज़ीरो है, तो फोर्स कितना लगेगा, नहीं लगेगा। वो सारी बातें हम वहाँ कर चुके हैं। अब हमारा केस ध्यान में लीजिए, ये हमारी रिंग है भाई। चलो थ्री डी थोड़ा रिंग खोल के बताते हैं, राइट। तो रिंग का यहाँ पे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन होगा, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होंगे, हम एक को देखते हैं। और यहाँ सामने से क्या आ रही है भाई, मैग्नेटिक फील्ड आ रही है।
और ये मैग्नेटिक फील्ड क्या आ रही है, बदल रही है, मैग्नेटिक फील्ड मोशन में आ रही है। हमने फर्स्ट वाला केस याद करो, आप क्या कर रहे थे, मैग्नेट को यहाँ लेकर आ रहे थे, तो मैग्नेटिक फील्ड मोशन में थी, तो भले ही इलेक्ट्रॉन रुका हुआ है लेकिन फील्ड चल रही है, फील्ड चेंज हो रही है इलेक्ट्रॉन के रिस्पेक्ट में। उल्टा सोचिए, अगर मान लो ये फील्ड है, ये मैग्नेट है और ये इलेक्ट्रॉन है, अगर ये इलेक्ट्रॉन मैग्नेट की तरफ चलता जाएगा तो क्या होगा, फील्ड बढ़ेगी या कम होगी? फील्ड बढ़ेगी। तो फील्ड बढ़ाने का तरीका क्या है, इलेक्ट्रॉन चल के जाए नॉर्थ की तरफ, तो इफेक्ट क्या होगा, इलेक्ट्रॉन क्या देखेगा, मेरे अंदर से जो फील्ड है वो बढ़ती जा रही है। या तो उल्टा, इसको यहाँ लेकर आओ तो भी इलेक्ट्रॉन से फील्ड बढ़ेगी। मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, there is relative motion, relative motion between electron E and magnetic field B. और रिलेटिव मोशन मतलब वो जो भी रिलेटिव मोशन we बन रहा है, उस रिलेटिव मोशन के कारण उस इलेक्ट्रॉन का कुछ पर्टिकुलर रिलेटिव वेलोसिटी v आ जाती है। रिलेटिव, भले इलेक्ट्रॉन रुका है लेकिन वेलोसिटी कौन सी आई, relative with respect to magnetic field B है और उसका चार्ज क्यू है, तो वो क्या लगाएगा, उसके ऊपर फोर्स लगाएगा, मैग्नेटिक फोर्स। और due to this magnetic force ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, चलना चालू करेगा। इलेक्ट्रॉन चलेगा तो वो क्या बनाएगा, इंड्यूस मैग्नेटिक फील्ड, और इंड्यूस मैग्नेटिक फील्ड सामने वाले को क्या करेगा, अपोज करेगा। तो ये रही पूरी कहानी। पूरी कहानी समझ में आई, जुड़ी हुई है, सब कुछ जुड़ा हुआ है एक दूसरे के साथ। फिर से समझाऊं कि समझ में आई बात? आगे जाके हम एक रॉड लेंगे और रॉड का केस लेकर फिर से ये बात समझेंगे, तो आप फिर से वेरीफाई करना। डन है ये। चलो आज का जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है वो है electromagnetic induction का सेकंड लॉ। इस सबको मैं इरेज कर देता हूँ। Faraday's second law of electromagnetic induction. चलो भाई, बहुत सिंपल है। जैसे फर्स्ट लॉ क्या समझाता था हमें कि करंट इंड्यूस कब होगा, whenever there is change in a magnetic flux link with the coil, current is induced. If coil is closed and EMF is induced, is coil is a open. Done है। बट क्वेश्चन ये कि EMF कितना इंड्यूस होगा, what is the magnitude of that EMF, induce EMF। तो फैराडेज ने सेकंड लॉ में वो इंड्यूस EMF का मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला दिया कि जो कॉइल के अंदर जो EMF इंड्यूस होता है भाई, वो the rate of change in flux, that's mean d phi by d t के प्रपोर्शनल होता है, लेकिन वो ईएमएफ फ्लक्स के चेंज के कैसे डायरेक्शन में होता है? ऑपोजिट डायरेक्शन में होता है। तो ये रहा आपका इंड्यूस ईएमएफ का formula, EMF is equal to minus d phi by d t. Simple सी बात है, फ्लक्स का जो चेंज है, जैसे ही फ्लक्स चेंज होगा ईएमएफ इंड्यूस होगा। अब यहाँ पे उन्होंने क्या लगा दिया, the rate of change in flux, कि ये फ्लक्स जितना जल्दी चेंज होता है, जितने कम टाइम में चेंज होगा उतना ज़्यादा ईएमएफ, राइट। सो यहाँ से ईएमएफ हमें EMF is equal to क्या मिला, minus d phi divide by d t. और यहाँ पे फाई कौन सा है भाई, मैग्नेटिक फ्लक्स है। तो फाई इज इक्वल टू क्या लिख सकते हैं अपने, बी डॉट ए लिख सकते हैं। Therefore EMF, induce EMF is equal to minus d by dt B, और B डॉट A को क्या लिख सकते हैं भाई, बी ए कॉस थीटा। तो बी ए कॉस थीटा, कोई प्रॉब्लम? तो ये ईएमएफ का इक्वेशन आ गया। यहाँ पे एक बात खास याद ये रखेंगे कि यहाँ पे नेगेटिव साइन क्या इंडिकेट कर रही है, वो ये इंडिकेट कर रही है कि जो ईएमएफ है वो फ्लक्स के चेंज के ऑपोजिट डायरेक्शन में है, है ना। Induced EMF in opposite direction of change in flux phi. Okay, जो फ्लक्स का चेंज हो रहा है उससे कहाँ होगा, ये ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा। हमने ये सारे इस्तेमाल किया है, है ना। हमने बोला अगर बी यहाँ आ रहा है और इंक्रीज हो रहा है तो वो यहाँ बनाएगा। समझ में आ रही थी बात, है ना। तो ये क्या है, ऑपोजिट, और उसके अकॉर्डिंग ईएमएफ इंड्यूस होता है। कोई दिक्कत वाली बात, इक्वेशन इजी है। हमने ये भी देखा, देखो ईएमएफ इंड्यूस करने के तरीके कौन-कौन से, तो d by d t of this all. अगर बी बदल रहा है तो डी बाई डी टी बनेगा, अगर बी वेरिएबल है तो इंड्यूस ईएमएफ बनेगा, अगर एरिया वेरिएबल है तो भी इंड्यूस ईएमएफ बनेगा, अगर बी और ए के बीच का एंगल बदल रहा है तो भी ईएमएफ इंड्यूस होगा, है ना। को ये वाला केस भले हमने नहीं लिया लेकिन आप समझ सकते हैं। मान लो एक कॉइल ले लो और एक मैग्नेटिक फील्ड में रख दो उसको और उसको ऐसे रखो। अब उसका एरिया नहीं बदलना है, बी भी नहीं बदलना है, लेकिन इस कॉइल को रोटेट करवाओ उस मैग्नेटिक फील्ड में, तो क्या होगा भाई? एंगल बदलेगा, इसका एरिया वेक्टर और बी के बीच का एंगल बदलेगा, मतलब क्या वेरिएबल हो जाएगा? थीटा। तो उस केस में भी कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस होगा। डन है। So this is all about Faraday's second law of EMI. याद रहेगा इक्वेशन अपने को ये वाला, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, उसके बाद हम हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो जाता है Motional EMF. स्टार्ट करें। Motional EMF मतलब नथिंग न्यू, जो उसका नाम है वैसा ही उसका काम है। कोई पर्टिकुलर कॉइल को हम मैग्नेटिक फील्ड में क्या करवाएँगे? मोशन करवाएँगे, और उस कॉइल के मोशन के कारण या तो उस रॉड के, रॉड को हम स्पेशली मोशन करवाएँगे, उस रॉड के मोशन के कारण जो ईएमएफ प्रोड्यूस होता है उसको हम क्या बोलेंगे? Motional EMF. कोई दिक्कत वाली बात? बहुत इजी बातें हैं। अब चलो उस Motional EMF को हम उसका एक इक्वेशन डिराइव करने के लिए कुछ सिचुएशन इमेजिन करते हैं। मान लेते हैं कुछ ऐसा एक इमेजिनरी सिचुएशन कि हमारा कॉइल है और यहाँ पे हमने एक स्लाइडर लगा दिया है जो यहाँ से कनेक्टेड है एक एंड और एक एंड यहाँ से कनेक्टेड है, और इस पूरे सिस्टम को हमने मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया है। अगर मैग्नेटिक फील्ड क्रॉस है मतलब कहाँ आ रही है? अंदर जा रही है। कोई दिक्कत? ओके, हमारा ये स्लाइडर है उसका ये वाला पॉइंट ए बोल देते हैं, ये वाला पॉइंट क्या बोल देता हूँ? बी। अभी ये ओके बी ये वाले पॉइंट को सी बोल देते हैं, ये वाले पॉइंट को डी बोल देते हैं। तो आप देख सकते हो ए बी सी डी एक क्लोज लूप बना, उसका कुछ पर्टिकुलर एरिया भी बना। मान लेते हैं इस स्लाइडर की जो लेंथ है वो एल है, कितनी है यहाँ पे इंडिकेट कर दूँ L, this is length of a slider. और ये बी से सी से लेके बी तक का जो डिस्टेंस है वो एक्स है, कितना है? तो यहाँ से ये एक्स ये एल, तो इसका एरिया भी कुछ होगा भाई, है ना, वो कितना होगा? एल इंटू एक्स। तो flux link with this coil, flux linked with coil A B C D, इसको इनिशियल फ्लक्स भी बोल सकते हैं अपने, हाँ या ना बोल देते हैं तो, तो वो कितना होगा भाई? Phi I is equal to मैग्नेटिक फील्ड बी है, सपोज कर लेते हैं ये मैग्नेटिक फील्ड कितनी है भाई, बी है, कितनी है, तो बी डॉट एरिया, और उस रिंग का एरिया कितना है भाई, एल इंटू एक्स, ये बी एल एक्स हुआ उसका, कोई दिक्कत वाली बात। अब हम इस स्लाइडर से, ये जो रॉड है ए बी, उस स्लाइड, वो स्लाइड कर सकता है, तो उस स्लाइडर को हम क्या लगाते हैं, फोर्स एफ लगाते हैं, क्योंकि भाई चीज़ मोशन में कब आएगी, न्यूटन ने क्या बोला था, फोर्स लगेगा तो चीज़ें मोशन में आएगी, तो फोर्स एफ लगाया, उसके कारण उस रॉड के अंदर क्या प्रोड्यूस होगा, एक्सेलरेशन, उसके कारण वो जीरो से उसकी स्पीड बढ़ने लगेगी, आया ना, बढ़ती जाएगी, एक्सेलरेटेड मोशन करेगा। तो ये वाला रॉड ए बी शिफ्ट होकर मान लो कोई पर्टिकुलर टाइम पे यहाँ पे आ गया, ये वाली पोजीशन बोलते हैं ए डैश बी डैश, और यहाँ से यहाँ आते टाइम उसकी वेलोसिटी हुई, it's attain certain velocity v, कुछ वी वेलोसिटी आ गई होगी उसके पास, तो वी वेलोसिटी आ गई, और ये यहाँ से लेके यहाँ तक कितना शिफ्ट हुआ, तो सपोज डी एक्स जितना डिस्टेंस शिफ्ट हुआ, और टाइम कितना लिया उसने, तो it will take D T time to shift from B to B dash. कोई दिक्कत वाली बात, कितनी बढ़िया बातें हैं। ओके, तो ये रही पूरी situation. And V is uniform, हम लिख सकते हैं uniform for time D T, बहुत स्मॉल टाइम के लिए वी यूनिफॉर्म, बाकी ऐप लगा रहे हो तो वो वी तो बदलता जाएगा, लेकिन बहुत small fraction of time D T time के लिए पर्टिकुलर we कैसा होगा, कांस्टेंट, यूनिफॉर्म। सारी चीज़ें समझ में आ गई। Okay, after time D T, after time D T, flux link with coil है ना, फ्लक्स लिंक्ड विथ कॉइल क्या हो जाएगा भाई, फाई एफ बोले उसको अपने, वो कितना हो जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड तो बी है लेकिन एरिया कुछ बढ़ गया, मान लो ये ए था और ये वाला जो बढ़ा वो एरिया कितना है, डेल्टा ए, तो लिख सकते हैं एरिया हो गया ए प्लस डेल्टा ए। कोई दिक्कत वाली बात, वैसे डेल्टा नहीं डी ए लिखे तो अच्छा रहता, कोई बात नहीं, फर्क पड़त नहीं। Magnetic field B, area A तो हमें पता है कितना है भाई, एल इंटू एक्स, और डेल्टा ए क्या है, डी एक्स, और ये वाली लेंथ तो एल ही है, तो D x into L, that's mean क्या लिख सकते हैं, एल इंटू, कोई दिक्कत वाली बात भाई, क्या कॉमन निकल रहा है, एल कॉमन निकल रहा है तो B L as it is, अंदर क्या आएगा एक्स प्लस ये हमारा फ्लक्स आ गया आफ्टर टाइम डी टी। हमें फाइंड क्या करना है, Motional EMF. अब हमारा rod A B V speed से मोशन में है और उसके अंदर EMF जनरेट होगा कि नहीं होगा? होगा भाई, फ्लक्स चेंज हो रहा है, कितना होगा? तो भाई हमारे फैराडे भाई बता के गए EMF इंड्यूस कितना होता है, माइनस डी फाई बाय, चलो हमारा ये कैलकुलेशन हमने बहुत चालाकी से डी टी टाइम के लिए ही किया था, है ना। टाइम डी टी और डी टी टाइम में फ्लक्स कितना चेंज होगा, phi F minus phi I. कोई दिक्कत वाली बात? तो ये हम कैलकुलेट कर ले यहाँ पे ही कहीं। Therefore d phi is equal to क्या लिख सकते हैं अपने भाई, phi F minus phi I. तो ये माइनस ये करेंगे तो क्या होगा, ओके इसको थोड़ा मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, लो ये हो जाएगा B L X plus B L X B L D X, right. अब टू माइनस वन करेंगे तो B L X B L X cut हो जाएगा, तो डी फाई क्या आएगा अपना भाई, डी फाई आया हमारा बी इंटू एल इंटू, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ रख दे। चलो तो डी फाई की वैल्यू अगर यहाँ रखेंगे तो ये हो जाएगा बी इंटू एल इंटू, तो इसको बहुत गहराई से देख, देखे तो ये क्या है, B into L into D X divide by, और ये क्या होता है भाई, उसकी यूनिफॉर्म वेलोसिटी we. सो ये हमारा इक्वेशन आ जाएगा minus B into L into, और ये हमारा क्या हो गया भाई, इंड्यूस EMF का equation when a rod A B is moving with velocity V. बहुत सिंपल हो गया भाई ये तो। अगर कोई भी रॉड वी वेलोसिटी से जा रही है तो EMF कितना इंड्यूस होगा, B L V, where L is what, length of the rod, है ना। एल क्या है यहाँ पे, length of the rod, oh road हो गया भाई। And V is what, velocity, and B is a external magnetic field. यहाँ पे एक बात ध्यान रखने लायक है कि यहाँ पे जो वेलोसिटी है वो मैग्नेटिक फील्ड से कैसी है, परपेंडिकुलर है ना। वेलोसिटी कैसी है, परपेंडिकुलर टू बी, है ना। मैग्नेटिक फील्ड अंदर है और वेलोसिटी यहाँ है। तो जब भी ये सिचुएशन हो तो हमारा इक्वेशन बड़ा ही क्लियर रहेगा। न्यूमेरिकल आए डायरेक्ट क्या डाल देंगे, माइनस बी एल वी। कोई दिक्कत वाली बात? ओके, अब क्वेश्चन नंबर दो, इसके अंदर करंट बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा। बताओ कहाँ से कहाँ जाएगा?
तो मैग्नेटिक फील्ड तो भाई यहाँ कांस्टेंट है, फ्लक्स बदल रहा है एरिया के कारण। Find out the direction of current, कैसे फाइंड करेंगे? हाँ तो क्यों क्लॉकवाइज बनेगा, कैसे? क्वेश्चन है भाई, ऐसे ऐसे तैसे नहीं बोलने का, रीजन के साथ आंसर देने का। करंट कहाँ, कौन से कौन सी डायरेक्शन में फ्लो होगा और क्यों? हाँ रॉड मूव कर रही है तो हाँ होगा ना, वो तो ऑब्वियस होगा भाई, ये फॉर्मूला पूरा डिराइव किया। हाँ डायरेक्शन बताओ करंट की, क्यों? अरे वो अलग केस था यार, वहां पे बी बदल रहे थे, यहाँ बी कहाँ बदल रहे हैं, यहाँ रॉड वेलोसिटी में आ रही है। भाई देखो अभी तो मैंने समझाया था कि अगर ये रॉड यहाँ जा रही है तो उसके ऊपर बैठा हुआ इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, वो भी यहाँ जाएगा। Relative velocity F is equal to क्या होता है भाई? अरे भाई एफ इज इक्वल टू क्या होता है, we cross, और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है तो ये क्या आएगा भाई, minus E into V cross B. अब वी कहाँ है, यहाँ, और बी कहाँ है, यहाँ। करो V cross B, V cross B कहाँ आएगा डायरेक्शन? अगर ये ऊपर आया लेकिन इलेक्ट्रॉन के कारण इलेक्ट्रॉन पे फोर्स कहाँ लगेगा, तो ये इलेक्ट्रॉन नीचे जाएगा, करंट कहाँ जाएगा, यहाँ पे ऊपर। कोई दिक्कत वाली बात है ना? तो करंट कहाँ जाएगा, ऊपर, यहाँ ऊपर जाएगा तो यहाँ कहाँ आएगा भाई, यहाँ, यहाँ, यहाँ। तो दिस इज द रीजन, ऐसे रीजन के साथ बोलेंगे आंसर। यहाँ करंट कहाँ जाएगा भाई, ऊपर, और ये डायरेक्शन को हम क्या बोलते हैं, अरे भाई एंटी क्लॉक क्या बोलेंगे? बात समझ में आई? फिर से समझाऊं। वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन की यहाँ, मैग्नेटिक फील्ड यहाँ, तो वी क्रॉस बी करेंगे, थंब कहाँ आया, ऊपर, मतलब करंट कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा। डन है? कोई बोले इलेक्ट्रॉन कहाँ आएगा, तो नीचे। वो सब क्लियर है हमें? अरे दो बार समझाया, तीसरी बार समझा देता हूँ। वेलोसिटी यहाँ, मैग्नेटिक फील्ड अंदर, तो फॉर्मूला क्या है तेरा, वी क्रॉस बी, तो ये वी और बी के लिए अंदर करेगा या बाहर करेगा झापट? अंदर मार तो थंब कहाँ आया, ये डायरेक्शन, तो ये किसकी डायरेक्शन आई, करंट की, तो करंट कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा। अगर यहाँ ऊपर जाएगा तो यहाँ इस साइड, फिर तो पता चल गया।
दिक्कत हो रही है, क्या हो रही है? इसके लिए हमने, हमें एक रूल दे दिया गया, Right Hand Thumb Rule. सीखे? बहुत दर्द देने वाली बातें की ना मैंने थोड़ी। अब Right Hand Thumb Rule सीखो। क्या सीखो? Right Hand Thumb Rule. भाई फोर फिंगर, कौन सी फिंगर? फोर फिंगर की डायरेक्शन, फोर फिंगर को कहाँ रखेंगे? इन डायरेक्शन ऑफ बी। फिर आता है थंब, थंब को कहाँ रखेंगे? इन डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी। और जो आपका फोर्स लगा रहे हो वो नॉर्मली हमें वेलोसिटी पता होती है, तो आपका जो सेकंड फिंगर है, मिडल फिंगर, वो आपको क्या देगा? डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करंट। कोई दिक्कत वाली बात भाई? लगाओ, चलो चल भाई लगा दे, राइट हैंड ले ले, लगा दिया, पहली फिंगर अंदर, दूसरी फिंगर, ओके, थंब यहाँ, तो ये कहाँ आया? ऊपर, ऊपर आया कि नहीं आया? तो यार आप झापट मारो तो भी ऊपर, और झापट ना मारो, अब कौन कौन कितनी बार झापट मारेगा भाई? मारम मारी किसी को पसंद, उंगली दिखाकर आगे चले जाने का है ना, कैसे एक ऐसे एक ऐसे, तो ये वाली बात खत्म हो गई। चलो तो इसी के साथ हमारा ये वाला टॉपिक होता है कंप्लीट। याद रहेगा ये, अब याद रखने वाली बात है ये, डन है। अब क्वेश्चन मेरा ये है कि रॉड को हमने मोशन दिया मैग्नेटिक फील्ड में, तो रॉड मोशन आने से इलेक्ट्रॉन मोशन में आया। आप समझिए, अब फिर से वो बात को समझिए जैसे जो हमने आगे की थी कि मान लो ये हमारी रॉड है और ये हमारा इलेक्ट्रॉन एक है, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड कहाँ है भाई? गोइंग इनसाइड है, राइट। अब इस रॉड का, इस इलेक्ट्रॉन का वेलोसिटी कहाँ है? यहाँ। तो हमें क्वेश्चन ये था आगे, उसको फिर से रिपीट करते हैं कि भाई मैग्नेटिक फील्ड चेंज होने से या तो फ्लक्स चेंज होने से इलेक्ट्रॉन क्यों चलने लगा था, है ना। फैराडे का फर्स्ट लॉ के एंड में हमने ये क्वेश्चन रेज किया था, उसको फिर से समझ रहे क्यों सर चलने लगा। तो सिंपल सा आंसर क्या है, whenever there is a relative motion between electron and मैग्नेटिक फील्ड, या तो in general between charge and magnetic field. जब भी रिलेटिव मोशन या डायरेक्ट मोशन होगा तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर, चार्ज के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड के कारण फोर्स लगेगा। और मैग्नेटिक फील्ड के कारण ये हो सारी चीज़ें हो रही है। मैग्नेटिक फील्ड क्या कर रही है, तो मैग्नेटिक फील्ड का फोर्स तभी लगता है जब चार्ज मोशन में हो। तो whenever there is a relative motion, V आ गया, क्यू है, बी है, तो उस चार्ज के ऊपर क्या लगेगा, फोर्स। अगर चार्ज के ऊपर मैग्नेटिक फोर्स लगेगा, चार्ज क्या करेगा, दौड़ेगा। चार्ज दौड़ेगा तो वो क्या बनाएगा, करंट। अगर क्लोज लूप है और क्लोज लूप नहीं है तो चार्ज एक जगह पे जाके इकट्ठा होगा और क्या बनाएगा, ईएमएफ। तो यहाँ पे फोर्स जो है वो कौन सा लगेगा भाई, Q into V cross B. अब ये मेरा वी है और ये मेरा बी है, तो वी क्रॉस बी झापट लगाएंगे, ये वी और ये, तो इसके ऊपर फोर्स कहाँ लगेगा, ऊपर, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन है तो उसका force minus E into V cross B ऐसा होगा भाई, हाँ या ना। तो जो भी आपका वी क्रॉस बी जो डायरेक्शन आए इलेक्ट्रॉन पे फोर्स उससे कहाँ लगेगा, नीचे। तो ये इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन के ऊपर फोर्स कहाँ लगेगा, force, magnetic force on electron, it is in a downward direction in a wire. अगर इलेक्ट्रॉन नीचे जाता है तो करंट कहाँ जाता है भाई, करंट कहाँ जाएगा। तो this is the reason why current is induced when there is a change in a magnetic flux. कोई दिक्कत? पूरी बात समझ में आई फिर से? ओके, आगे जा सकते हैं, अभी ये बात हमें समझ में आ रही है। चलो तो नेक्स्ट टॉपिक करते हैं। हमने यहाँ पे पूरी रॉड को ऐसे यूनिफॉर्म वेलोसिटी से आगे ले गए, लेकिन मान लो ये मैग्नेटिक फील्ड गोइंग इनसाइड ही है, ये रॉड का एक पॉइंट यहाँ पे मैंने फिक्स कर दिया और फिर इसको ऐसे घुमाया, तो ये भी मोशन हुआ कि नहीं हुआ? तो इस केस के अंदर क्या इतना ही ईएमएफ जनरेट होगा जितना यहाँ हो रहा है, या कुछ और होगा? करें discuss, let's start. EMF of rotating rod. तो भाई देखो मैग्नेटिक फील्ड तो हमारी कहाँ है, अंदर जा रही है, राइट। अब कोई भी रॉड को कोई एक पॉइंट पे फिक्स करके गोल घुमाएंगे तो वो कैसा मोशन करेगा भाई, सर्कुलर मोशन। तो यहाँ पे हमारी ये रॉड का एक पॉइंट फिक्स किया और ये दूसरा वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट कितनी स्पीड से घुमाया हमने, वी वेलोसिटी से, तो ये रॉड हमारी इसके अंदर गोल घूम रही है विथ वेलोसिटी वी।
अब प्रॉब्लम क्या है, अगर रॉड वी वेलोसिटी से घूमता तो हमारा इंड्यूस EMF बहुत नॉर्मल था, माइनस बी एल वी ये लिख देते, राइट। लेकिन यहाँ दिक्कत क्या है, ये सर्कल में घूम रहा है भाई, रोटेशनल मोशन कर रहा है, और रोटेशनल मोशन में वी किसके ऊपर डिपेंड करता है, आर ओमेगा। मान लो उसका ओमेगा कांस्टेंट है, क्या है भाई, ओमेगा कांस्टेंट है, लेकिन वी तो किस पे डिपेंड करेगा, आर पे। तो यहाँ जो वी होगा वो यहाँ कुछ अलग होगा, ये पॉइंट पे कुछ अलग होगा क्योंकि आर बदल रहा है, और ये वाले पॉइंट पे कितना होगा, जीरो होगा, और ये एंड वाले पॉइंट पे कितना होगा, वी होगा। तो हर एक पॉइंट पे वी अलग है, तो ई कैसे निकाले, ई तो होगा ही होगा। तो ये हुई एक प्रॉब्लम मैथमेटिक्स की। तो उसका सॉल्यूशन बहुत सिंपल तरीके से, उसकी लेंथ कितनी है रॉड की हमारी, वो तो लेंथ तो एल ही है, कोई इंटीग्रेशन नहीं, डायरेक्ट मेथड। ये जीरो ये वी, तो इसका एवरेज ले लेते हैं भाई, ये रॉड की वेलोसिटी क्या कंसीडर कर लेते हैं, average. So here, here v is changes at every r. R क्या है यहाँ पे, radius according to v is equal to R omega. तो हम इन जनरल देखने जाए तो ये रॉड का यहाँ पे वेलोसिटी कितना है भाई, जीरो, और यहाँ पे कितना होगा, तो let's take average, average of velocity. तो रॉड की वेलोसिटी एवरेज ले लेते हैं, इनिशियल ये वाले पॉइंट पे जीरो, फाइनल पॉइंट पे v divide by two, तो आंसर क्या आएगा भाई, we by two. बस रख दो वहाँ, तो ये एम एफ कितना हो जाएगा भाई, minus B L V divide by, तो ये आपके Rotating Rod के लिए आंसर आ गया। अगर वी वेलोसिटी से वो रोटेट कर रही है तो ये आ गया। लेकिन अगर इफ आपको एंगुलर वेलोसिटी दी है तो v is equal to क्या होता है भाई, इस केस के लिए एल ओमेगा, अरे भाई रेडियस इसकी एल है, एल क्या हो जाएगी रेडियस, तो क्या हो जाएगा एल ओमेगा, तो वी की वैल्यू यहाँ रख दो, तो E induce minus B, V की वैल्यू रखूंगा तो क्या हो जाएगा L square omega divide by, तो जो आपको अच्छा लगे वो फॉर्मूला, मतलब अच्छा लगे नहीं, जो ज़रूरत हो वो फॉर्मूला यूज़ करो, बरोबर, कोई दिक्कत वाली बात। बोले सर ये दोनों मेथड मेरे को ये मेथड नहीं मजा आई, दूसरे तरीके से लाए, लो ला देते हैं तो मेथड नंबर टू, फॉर्मूला याद रखना है, ये सब मेथड से लेना देना नहीं है। ईएमएफ क्या होता है भाई? Minus d phi by d phi क्या है? चेंज इन फ्लक्स। अब देखो ये रॉड, ये रॉड है, ये पूरे यहाँ से यहाँ ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी है, तो उसका कुछ टाइम पीरियड टी होगा भाई। टी क्या होगा उसका टाइम पीरियड? तो टी टाइम में कितना एरिया कवर करेगा ये? पाई एल स्क्वायर जितना। ये रॉड टी टाइम में कितने टाइम में, तो कितना पूरा सर्कल घूमेगा, तो एरिया कितना कंज्यूम कर रहा है वो टी टाइम में? पाई आर स्क्वायर। तो हमारा बी तो बदल, ओके फ्लक्स का equation minus D by D T B A cos theta, तो यहाँ पे कॉस थीटा जीरो है तो बी इंटू ए लिख सकते हैं। अब यहाँ पे बी कांस्टेंट है, बाहर लिख दिया D A divide by D T minus B as it is, change in area. अब हमें पता है टी टाइम में एरिया कितना चेंज होगा, पाई एल स्क्वायर आया ना, पाई इंटू एल स्क्वायर यही होगा ना, yes. And omega is equal to क्या होता है भाई, टू पाई बाई टी, ये कांस्टेंट दिया हुआ है, तो यहाँ से टी क्या हो जाएगा अपना, टू पाई डिवाइड बाय, इसके अंदर वैल्यू रख दे, देखो कमाल, EMF is equal to minus B pi L square और टी की वैल्यू रख देते हैं टू पाई बाय ओमेगा, ये पाई पाई क्या हो जाएगा कैंसल, क्या आंसर आया minus B L square omega divide by ढाना। भाई ऐसे करो ऐसे करो वैसे करो, फर्क पड़ता, ये थोड़ा ऊपर चला गया। बिंगो, यहाँ तक रखते हैं आज। Thank you very much guys.